शुब संधिया, मेरा नाम सुश्री सुभलक्षमी मुदोली है मैं कक्षा छठी अ मैं पढ़ती हूँ मेरे विद्याले का नाम केंद्र विद्याले आयाइटी खड़कपुर है आज मैं आपके सामने एक प्रोजेक्ट लेकर प्रस्तुत हुई हूँ जिसका नाम है Automatic On-Or-Off-Light Circuit तो आज़िए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इसके लिए आवश्यक सामगरी क्या है इसके लिए मैंने एक ट्रांजिस्टर लिया है ट्रांजिस्टर BC547 लिया है ट्रांजिस्टर के तीन टर्मिनल्स होता है पहला है collector दूसरा है base और तीसरा है emitter फिर मैंने एक LDR लिया है LDR का full form है light depending resistor फिर मैंने एक LED bulb लिया है एक resistor लिया है एक battery बैटरी मैंने यहाँ पर 9V का लिया है और कुछ wires भी लिया है तो आएए मैं आपको बताती हूँ कि इसके connections कैसे हैं और यह का से काम करता है तो सबसे पहले मैंने transistor के emitter terminal को connect किया है LDR के पहले terminal के साथ फिर मैंने transistor के base terminal को connect किया है resistor के पहले terminal की साथ फिर मैंने transistor के पहले terminal से ही एक wire connect किया है LDR के दूसरे terminal के साथ फिर मैंने transistor के collector terminal से एक wire connect किया है LED bulb के negative terminal के साथ फिर मैंने LED bulb के negative terminal से ही एक wire connect किया है resistor के दूसरे terminal के साथ फिर मैंने LED bulb के positive terminal से एक wire connect किया है battery के positive terminal के साथ फिर मैंने LDR के पहले terminal से wire connect किया है battery के negative terminal के साथ तो आएए मैं आपको बताती हूँ कि जब अंधेरा होता है या रोश्नी नहीं होती है तो यह कैसे काम करता है और यह सब क्यूं होता है तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी एक दो अंधेरा है और यह किस तरह से जल रहा है और जब कमने में रोश्नी होती है तो यह अपने आप ही बंध हो जाता है यह सब इसलिए होता है क्यूंकि LDR जो है एक sensor की तरह काम करता है जब इसके इस portion पर light गिरता है तो आप यह current को pass होने नहीं देता है जिसके वजह से आपका LED bulb नहीं जल पाता है और जब इस पर light नहीं गिरता है तो यह current को pass होने देता है जिसके वजह से आपका LED bulb जलता है तो आए मैं आपको फिर से एक बाट दिखाती हो तो यह फिर से जल रहा है क्यूंकि एकदम अंधेरा है और LDR के उपर रोशनी नहीं गिर रही है अब क्यूंकि LDR के उपर रोशनी गिर रहा है तो यह current को pass होने नहीं दे रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा project इस तरह से काम करता है धन्यवाद एवग शुब दिन